हेलो फ्रेंड्स, सूचना का अधिकार अधिनियम क्यों लाया गया था, इसकी पृष्ठभूमि से आप सभी लोग वाकिफ़ हैं। सूचना का अधिकार अधिनियम प्रशासन में पारदर्शिता, उत्तरदायी प्रशासन की व्यवस्था करने के लिए एवं प्रशासन में भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए सूचना का अधिकार अधिनियम लाया गया था। सूचना के अधिकार अधिनियम के माध्यम से उत्तरदायी प्रशासन की व्यवस्था की गई थी, अर्थात गुड गवर्नेंस, प्रशासन के अंदर ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता की व्यवस्था के लिए सूचना का अधिकार अधिनियम कई प्रावधान उपबंधित करता है। सूचना का अधिकार अधिनियम में किस द्वारा सूचना मांगी जा सकती है, अर्थात कौन सूचना मांग सकता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। सूचना का अधिकार अधिनियम नागरिकों को दिया गया एक महत्वपूर्ण अधिकार है। सूचना का अधिकार अधिनियम की धारा तीन को यदि हम देखें तो स्पष्ट होता है कि सूचना का अधिकार अधिनियम सूचना के अधिकार अधिनियम के उपबंधों के अधीन रहते हुए नागरिकों को सूचना प्रदान करता है। अर्थात सूचना का अधिकार अधिनियम में rti act में केवल नागरिकों को सूचना देने के बारे में प्रावधान है। एक फर्म द्वारा या एक वाणिज्यिक इकाई द्वारा सूचना मांगे जाने पर क्या उपबंध है? यह प्रश्न जब माननीय सूचना आयोग राजस्थान के समक्ष मैसर्स सोना एंटरप्राइजेज बनाम चीफ कंजर्वेटर फॉरेस्ट के मामले में आया, तब माननीय राजस्थान सूचना आयोग ने यह निर्णय दिया कि कोई भी फर्म या कोई भी वाणिज्यिक इकाई सूचना का अधिकार अधिनियम अर्थात rti act में सूचना नहीं मांग सकती और कोई भी rti act में सूचना यदि मांगने के लिए आवेदन करती है तो वो आवेदन प्रारंभ से ही दूषित है, अर्थात वो नहीं माना जाएगा। सूचना का अधिकार अधिनियम केवल और केवल नागरिकों को सूचना देने के बारे में प्रावधान करता है। सूचना का अधिकार अधिनियम में यदि किसी फर्म या किसी वाणिज्यिक इकाई ने सूचना लेने के लिए आवेदन किया है तो चूंकि वह आवेदन सूचना के अधिकार अधिनियम के प्रावधानों के विपरीत है, अर्थात उसकी परिधि में नहीं आता, केवल नागरिकों को सूचना देने के बारे में प्रावधान है। सूचना का अधिकार अधिनियम में यदि किसी फर्म या यदि किसी कंपनी के द्वारा कोई अपील की गई है तो उस अपील को भी नहीं माना जाएगा, क्योंकि जब आवेदन करने का ही अधिकार नहीं है तो अपील करने का अधिकार कहाँ से आएगा। अतः अपील कानून की परिधि से बाहर होने के कारण खारिज की जाती है। यह निर्णय माननीय सूचना आयोग राजस्थान ने मैसर्स सोना एंटरप्राइजेज बनाम chief conservator of forest Rajasthan के मामले में दिया था। इससे यह स्पष्ट होता है कि सूचना का अधिकार अधिनियम केवल और केवल नागरिकों को सूचना देने से संबंधित है। कोई भी कंपनी या कोई भी वाणिज्यिक फर्म सूचना का अधिकार अधिनियम में सूचना मांगने के लिए आवेदन नहीं कर सकता, अर्थात उस आवेदन को निरस्त ही किया जाएगा। सूचना का अधिकार अधिनियम भारतीय नागरिकों को दिया गया एक महत्वपूर्ण अधिकार है, किंतु कई बार फर्म, वाणिज्यिक इकाई या कोई कंपनी भ्रमवश या भूलवश आवेदन कर देती है, तो ऐसे आवेदन की कानून में क्या स्थिति है? क्या कोई फर्म या क्या कोई कंपनी या क्या कोई वाणिज्यिक इकाई सूचना लेने के लिए आवेदन कर सकती है? इसका उत्तर होगा नहीं। सूचना का अधिकार अधिनियम केवल नागरिकों को सूचना देने से संबंधित है। सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 की धारा तीन और माननीय सूचना आयोग राजस्थान द्वारा मैसर्स सोना एंटरप्राइजेज बनाम चीफ कंजर्वेटर फॉरेस्ट के मामले में दिए गए निर्णय के मुताबिक यह स्थापित कानून है कि सूचना केवल नागरिकों को दी जा सकती है। किसी वाणिज्यिक इकाई या किसी फर्म या किसी कंपनी को सूचना के अधिकार अधिनियम में सूचना मांगने का कोई कानूनी अधिकार नहीं है।
यदि किसी फर्म या यदि किसी कंपनी द्वारा कोई सूचना मांगी जाती है तो चूंकि वह कानून की परिधि से बाहर है, अतः वो सूचना देने से इनकार किया जा सकता है। चूंकि फर्म और कंपनी को नागरिक नहीं माना जा सकता, किसी भी डिक्शनरी के मुताबिक, किसी भी परिभाषा के मुताबिक फर्म और कंपनी को नागरिक नहीं माना जा सकता। फर्म और कंपनी विधिक व्यक्ति हो सकती है, लीगल पर्सनालिटी हो सकती है, किंतु नागरिक नहीं होती। हर लीगल पर्सनालिटी, हर विधिक व्यक्ति नागरिक नहीं होता। चूँकि नागरिक जो है इंडिविजुअल होता है, चूँकि फर्म या वाणिज्यिक इकाई नागरिकता प्राप्त नहीं होती है, अर्थात फर्म और वाणिज्यिक इकाई को कोई नागरिकता प्रदान नहीं की जाती है, इसलिए सूचना के अधिकार अधिनियम में सूचना मांगने के लिए फर्म या वाणिज्यिक इकाई पात्र नहीं है, एलिजिबिलिटी नहीं है उनकी, वो नहीं मांग सकते। कोई भी व्यक्ति सूचना मांग सकता है। इसका सीधा सा आशय यह है कि कोई भी नागरिक सूचना मांग सकता है व्यक्तिगत हैसियत से। इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी फर्म या कोई भी वाणिज्यिक इकाई सूचना मांग सकती है। कोई भी फर्म या कोई भी वाणिज्यिक इकाई को सूचना मांगने का कोई अधिकार नहीं है। कोई भी नागरिक व्यक्तिगत हैसियत से सूचना मांग सकता है, यही स्थापित कानून है।